नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, तो मैं आपसे ये बोलूँगा नहीं कि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि मुझे पता है कि आप इस वीडियो को छोड़कर लास्ट तक जा ही नहीं सकते। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए बताऊंगा कि भारत के कौन-कौन से राज्य में, कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स में आर्मी की जो है वो भर्ती आ चुकी है और उनके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट कब से कब तक है। सिंपल शब्दों में बताऊं तो मैं आपको बताऊंगा आज की इस वीडियो में कि पूरे इंडिया में, मतलब पूरे भारत में कौन-कौन से राज्य में भर्ती आ चुकी है और उनकी जो ऑनलाइन आवेदन करने की तारीख है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है, वो स्टार्ट हो चुके हैं। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ये पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से बस पहले आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, सच में पसंद आए, तभी आप इस वीडियो को लाइक करें और अगर आपको लगे कि हाँ इस चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वरना आप चाहें तो नहीं करें। क्योंकि दोस्तों मैं आपके लिए केवल वही वीडियोस लेकर आता हूं जो कि किसी भी डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड हो जाती है। ठीक है, तो आपके लिए हमारे चैनल पर कभी भी कोई भी फेक वीडियो नहीं मिलेगी। यहाँ पर मैं प्रूफ के साथ दिखाता हूँ आपके लिए कि ये जो भर्ती है वो आ चुकी है और इसके ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है, मतलब ए टू जेड जानकारी मैं आपको देता हूँ। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों आप देखेंगे इस समय हम हैं इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पे और यहाँ पर ये जो latest rally JCO oblique OR की जो भर्ती है वो निकल चुकी है। अब इनके लिए जो ये इनके नोटिस हैं ये दोस्तों इनको मैंने पहले से ही डाउनलोड करके रखा हुआ है, आप यहाँ देख सकते हैं। ठीक है, इस नोटिस के लिए मैं एक एक करके सभी नोटिस को आपको ओपन करके दिखाऊंगा और उनके बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस फिरोजपुर। ठीक है, तो फिरोजपुर कहाँ पर है दोस्तों? पंजाब में। ये जो भर्ती होनी है दोस्तों वो कैप्टन सुंदर सिंह स्टेडियम में भर्ती होनी है। ठीक है, पंद्रह सितंबर से चौबीस सितंबर के बीच में ये भर्ती होनी शेड्यूल की गई है। ठीक है, मतलब ये जो भर्ती की तारीख है वो पंद्रह सितंबर से चौबीस सितंबर तक चलेगी और इसके दोस्तों जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की जो तारीख है वो सत्रह जुलाई से ही स्टार्ट हो गई थी और तीस अगस्त दो हज़ार बीस तक चलने वाली है। तो अगर अभी तक आपने इस वीडियो इस भी इस भर्ती के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यहाँ पर सत्रह जुलाई से तीस अगस्त तक का टाइम दिया हुआ है और भर्ती होगी आपकी पंद्रह सितंबर दो हज़ार बीस से चौबीस सितंबर दो हज़ार बीस के बीच में। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों soldier general duty all arms और soldier technical, soldier nursing assistant और soldier clerk oblique store keeper, इन पदों पर भर्ती है।
अगर आपने दोस्तों, मैं आपके लिए आज केवल शॉर्ट जानकारी देने वाला हूँ कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की तारीख क्या है, उसके बाद में भर्ती कब से कब तक होनी है, उसके बाद में कौन कौन सी पोस्ट पर भर्ती निकली है। ये जो डिटेल में दोस्तों जानकारी है वो मैं आपको इस वीडियो में नहीं दे पाऊंगा, क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, फिर एक घंटे से की भी ज़्यादा की वीडियो हो जाएगी अगर मैंने आपको पूरी जानकारी दी। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपको इन जो वीडियो में आज इस वीडियो में जो भी भर्ती मैंने आज इन वीडियो इस वीडियो में कवर की हैं, उन भर्तियों के ऊपर मैं सेपरेट वीडियो भी बना चुका हूं। अगर आपके लिए वो वीडियो देखनी है, डिटेल में इन भर्ती के बारे में जानकारी लेनी है, तो आप मेरे चैनल पर विजिट कीजिए, ये आपका ही चैनल है, ठीक है। यहाँ पर विजिट कीजिए दोस्तों, और आपके लिए इन भर्ती के बारे में पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी, क्योंकि मैं हर भर्ती के बारे में एक सेपरेट वीडियो बना के अपलोड कर चुका हूँ। तो नेक्स्ट ले लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है हमारी ऑनलाइन ये सॉरी दोस्तों, Indian army rally notification 2020-21 recruiting office Bangalore, ठीक है। तो ये जो दोस्तों भर्ती है वो हेडक्वार्टर बेंगलोर की तरफ से निकाली गई है। इसमें दोस्तों यहाँ पर आपके सोल्जर जनरल ड्यूटी, उसके बाद में soldier technical, soldier tradesman, tenth और एट पास दोनों के लिए ही भर्ती निकली हुई है, ठीक है। इस भर्ती के दोस्तों जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होंगे वो 24 जुलाई से 6 सितंबर तक ओपन हो चुके हैं। मतलब इनके भी रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन जो है वो ऑलरेडी चल रहे हैं, ओपन हो चुके हैं। तो 24 जुलाई से 6 सितंबर 2020 के बीच में दोस्तों आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो दोस्तों भर्ती होनी है वो 19 सितंबर 2020 से 21 मार्च 2020 के बीच में शेड्यूल की गई है। अभी इसकी एग्जैक्ट डेट नहीं आई है, जैसे ही इसकी एग्जैक्ट डेट आएगी मैं आपके लिए बता दूंगा। तो अभी तक इस भर्ती की अपडेट ये है कि दोस्तों इसकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो चल रहे हैं और ये भर्ती होनी है दोस्तों ऑन ग्राउंड 19 सितंबर 2020 से 31 मार्च 2020 के बीच में। नेक्स्ट आता है दोस्तों recruiting notification enrolment of soldier general duty women military police. तो आपको ध्यान देने वाली बात है दोस्तों, ये जो भर्ती है वो वुमेन मिलिट्री पुलिस के लिए है। मतलब जो गर्ल्स को आपको पता होगा कि अभी कुछ सालों से, दो तीन सालों से दोस्तों क्या है कि गर्ल्स भी इंडियन आर्मी में भर्ती होने लगी हैं एज ए सोल्जर, ठीक है। तो एज एन सोल्जर भर्ती होने लगी हैं गर्ल्स। तो आपके लिए करना क्या है दोस्तों, इनके लिए आपके लिए क्या करना है दोस्तों, ये जो भर्ती है, ये जो वीडियो है, इसके लिए अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना है, जिससे ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। तो यहाँ पर दोस्तों ये ऑल इंडिया भर्ती है। इसके जो दोस्तों ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो आपके 27 जुलाई 2020 से और 31 अगस्त 2020 तक आपके इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन किए जा रहे हैं। ये जो भर्ती होनी है दोस्तों वो अंबाला, लखनऊ, जबलपुर, बेंगलोर, शिलोंग एंड पुणे में होनी है, ठीक है। इन प्लेस में ये भर्ती होनी है और इनके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो 27 जुलाई 2020 से इकतीस जुलाई दो हज़ार इकतीस अगस्त 2020 तक चलेंगे। मतलब इस भर्ती के रजिस्ट्रेशन भी ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है।
उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर केवल एक ही पोस्ट के लिए भर्ती है, soldier general duty women military police, ठीक है। अगर आपके लिए किसी भी भर्ती से संबंधित कोई डाउट होता है तो आप मुझसे पूछ भी सकते हैं कमेंट करके, और आप मेरे चैनल पर विजिट करके ये सेपरेट वीडियो भी देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे army recruiting rally Palampur Himachal Pradesh. ये दोस्तों जो भर्ती है वो हिमाचल प्रदेश के लिए है। ये भर्ती 6 अक्टूबर 2020 से 14 अक्टूबर 2020 के बीच में होनी है और इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो 7 अगस्त 2020 से 20 सितंबर 2020 के बीच में स्टार्ट हो चुके हैं। मतलब इसकी ये जो भर्ती है इसके भी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन इस समय चल रहे हैं और उनकी लास्ट डेट है 20 सितंबर 2020। यहाँ पर भी दोस्तों आप देखेंगे soldier technical, soldier technical ammunition examiner, soldier technical aviation group X, उसके बाद में soldier technical nursing assistant male, इन पदों पर दोस्तों भर्ती निकली हुई है। तो आप अगर इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप इस भर्ती में भी अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर army recruiting rally Shimla Himachal Pradesh. ये भर्ती दोस्तों शिमला एआरओ की तरफ से है, हिमाचल प्रदेश। ये भर्ती भी दोस्तों 6 अक्टूबर 2020 से 14 अक्टूबर 2020 के बीच में होनी है, पैदल ग्राउंड मंडी में, ठीक है। और यहाँ पर इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो 7 अगस्त 2020 से 20 सितंबर 2020 तक चल रहे हैं। मतलब इसके भी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं जो कि 7 अगस्त 2020 से और 20 सितंबर 2020 तक चलेंगे, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों जो कौन-कौन से पदों की भर्ती है उनकी बात कर लेते हैं। सोल्जर टेक्निकल मेल, उसके बाद में सोल्जर टेक्निकल एम्यूनिशन एग्जामिनर, उसके बाद में सोल्जर टेक्निकल एविएशन और सोल्जर टेक्निकल नर्सिंग असिस्टेंट। इन पदों पर यहाँ पर दोस्तों भर्ती होने वाली है, ठीक है। तो आप अगर इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट भर्ती की तरफ तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर आपके लिए डिफेंस जॉब का अलर्ट लेकर सबसे पहले आता रहता हूं और एकदम करेक्ट न्यूज़ आपको यहाँ पर मिलती है। यहाँ पर कोई भी धोखे वाली बात नहीं होगी दोस्तों। जो भी भर्ती ऑफिशियल वेबसाइट पर पब्लिश हो जाएगी मैं केवल वही वीडियो बना के लेके आता हूँ आपके लिए। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट भर्ती निकली हुई है चुरू राजस्थान। तो ये भर्ती दोस्तों राजस्थान के लिए है। इसके जो ये जो भर्ती है वो 8 अगस्त, इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो 8 अगस्त 2020 से 22 सितंबर 2020 तक चलेंगे। मतलब इसके भी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट, उसके बाद में soldier clerk, soldier D pharma, इन पदों पर जो है वो भर्ती होनी है, ठीक है। नेक्स्ट भर्ती की बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है हमारा इंडियन आर्मी रैली नोटिफिकेशन। ये दोस्तों जोधपुर एआरओ के लिए है। ये भी भर्ती, इस भर्ती में भी आप अगर शामिल हो सकते हैं। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि ये केवल जोधपुर डिस्ट्रिक्ट के लिए ही है, यहाँ पर एक एआरओ के बीच में काफ़ी सारी डिस्ट्रिक्ट्स होती हैं। जैसे जोधपुर एआरओ के अंडर में दोस्तों ये डूंगरपुर, उसके बाद में बांसवाड़ा, सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़, पाली, जालौर, बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर एंड नागपुर जैसी, नागौर जैसी भर्ती डिस्ट्रिक्ट्स हैं। इनके कैंडिडेट्स इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। ये इसके दोस्तों जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो 8 अगस्त से 22 सितंबर 2020 के बीच में स्टार्ट हो चुके हैं। और यहाँ पर भी दोस्तों सिपाही डी फार्मा, सिपाही टेक्निकल, नर्सिंग असिस्टेंट, इन पदों पर भर्ती होनी है। उसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट ले लेते हैं हम। ये है दोस्तों कोटा एआरओ की तरफ से इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन सात ये भर्ती सात अक्टूबर 2020 के बाद में इकतीस मार्च 2021 के बीच में होनी है और इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो आठ अगस्त से बाईस सितंबर तक स्टार्ट हो चुके हैं। ठीक है, इसमें भी दोस्तों यही पदों पर भर्ती है। उसके बाद मैं नेक्स्ट भर्ती की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें।